Hi everyone, so welcome back to my YouTube channel styleup Shiksha, myself Shiksha Singh. आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ गर्मियों में शिफॉन की साड़ी कैसे पहने, वो भी बहुत ही इजी तरीके से कैसे ड्रेप कर सकते हो आप शिफॉन की साड़ी। वो सारा ट्रिक्स मैं बहुत ही इजीली तरीके से आप लोग को बताने वाली हूँ। ये रहा मेरा साड़ी, आप लोग देख रहे हो ब्लैक कलर में साड़ी है। ब्लैक और वाइट का जो कॉम्बिनेशन होता है साड़ी का वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है, क्योंकि कोई भी अगर गर्ल्स साड़ी वेयर कर रही है तो ये साड़ी बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है उसके बॉडी के ऊपर। सो ये रहा मेरा लास्ट वाला फैब्रिक जो मैं अपने राइट साइड से टकिंग करते हुए स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि यही टकिंग है जो बेसिक राउंड बहुत ही अच्छे से, अगर आप बेसिक राउंड की फिनिशिंग आप दे रहे हो तो आपके बॉडी पे बहुत ही अच्छे से साड़ी की जो फैब्रिक होती है बहुत ही अच्छे से बैठ जाती है। सो मेरा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो चुका है, आप लोग देख ही रहे हो। अब बारी आती है पल्लू की फैब्रिक की तरफ। सो आप लोग को मैं ओपन करके दिखा दूँ अपनी फैब्रिक। जो फैब्रिक है मेरी बहुत ही ज़्यादा सिंपल फैब्रिक है, हल्की भी, ये साड़ी बहुत ही ज़्यादा हल्की साड़ी है। आप काफ़ी टाइम तक ये साड़ी को रख सकते हो, बहुत ही कंफर्टेबल फील करने वाले हो आप लोग। सो ये रहा मेरा लास्ट वाला फैब्रिक जो मैं कॉर्नर से पकड़ती हुई प्लेट्स में अरेंज कर रही हूँ। जॉ क्योंकि जो ये जॉर्जेट की साड़ी है तो है नहीं, शिफॉन सिल्क की साड़ी है। शिफॉन की साड़ी बहुत ही अच्छे से उसका जो फैब्रिक है बहुत ही ज़्यादा प्यारा फैब्रिक होता है, उसमें प्लेट्स को अरेंज करना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, वो इजीली तरीके से सारा प्लेट्स अरेंज हो जाता है, सिर्फ आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है बस। सो, जहाँ पे मुझे अपना सेफ्टी पिन लगाना है शोल्डर के पास, वो उस हिस्से को मैं अपने राइट साइड से सारे फैब्रिक को प्लेट्स में अरेंज करके बैक साइड से मैं घुमाते हुए सामने की तरफ ले आऊँगी। जब सारा फैब्रिक मेरे सामने की तरफ आ जाए तो उसे अपने लेफ्ट वाले शोल्डर पे अच्छे तरीके से सेट कर लूँगी। जब सेट हो जाए तो वहाँ पे आपको एक सिंपल वाला सेफ्टी पिन लगा लेना है। कोई भी आप सेफ्टी पिन यूज कर सकते हो, बट यहाँ पे मैंने एक सिंपल वाला सेफ्टी पिन लगाया है, क्योंकि अगर दूसरों के हेल्प से आप सेफ्टी पिन लगवाते हो तो कोई भी सेफ्टी पिन लगा सकते हो। अगर खुद सेफ्टी पिन लगाना चाहते हो तो आप कोई भी एक सिंपल सेफ्टी पिन यूज कर लीजिए, क्योंकि ये ईजिली तरीके से लग जाता है। देख रहे हो मेरा बहुत ही इजी तरीके से पल्लू का जो पार्ट है वो अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। नीचे वाला बॉर्डर मैं घुमाते हुए सामने की तरफ ले आऊँगी। सामने की तरफ लाने के बाद ये फैब्रिक जो है साइड के शेप के लिए बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है, क्योंकि देख रहे हो इसमें बॉर्डर कितना दिखाई दे रहा है। ऐसे अगर साड़ियों में बॉर्डर होते हैं तो साइड का जो शेप है बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है, उसका जो लुक है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। सो इतना फैब्रिक मैं साइज करके छोड़ दी हूँ, क्योंकि ये बाद में फैब्रिक मैं यूज करूँगी।
एंड देन राइट साइड से मैं अपना फैब्रिक जो है सेट करते हुए प्लेट्स को अरेंज करूँगी। पहली बात तो ये आप लोग ध्यान देना कि जो फर्स्ट वाला प्लेट्स होता है उसे आप पहले साइज कर लीजिए, क्योंकि अगर फर्स्ट वाला प्लेट्स आप साइज कर लेते हो तो आपका एक भी फैब्रिक राइट साइड से उठा हुआ नहीं दिखाई देता है। सो मैंने साइज करते हुए उसी के अकॉर्डिंग सारे प्लेट्स को मैं अरेंज कर लूँगी, क्योंकि शिफॉन की साड़ियों में अगर थोड़ा सा भी फैब्रिक इधर उधर होता है तो वो दिखाई देता है, हाँ इतना फैब्रिक एक्स्ट्रा आपका बचा हुआ था। तो ऐसे ही अगर आप लोग प्लेट्स अरेंज करते हो साइज करके तो आपका एक भी प्लेट छूटने वाला नहीं है। एंड देन आपका फैब्रिक बहुत ही इजी तरीके से रेडी हो जाएगा। सो मेरा सारा फैब्रिक अच्छी तरीके से रेडी हो चुका है, उसे मैं अपने बेली बटन के सामने सेट करते हुए अच्छी तरीके से टक कर लूँगी। टक करने के बाद आप लोग देख ही रहे हो वहाँ पे मैंने एक छोटा सा सेफ्टी पिन से सारे फैब्रिक को लेते हुए अंदर की साइड से सिक्योर कर लूँगी, क्योंकि चलते फिरते समय आपका फैब्रिक सैंडल हील्स वगैरह में बच के गिर सकते हो आप, इसलिए आपको सेफ्टी पिन लगाना ज़रूरी है। सो जो मैंने साइड के शेप के लिए थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ा हुआ था वो फैब्रिक मैं बाहर निकाल लूँगी। आपको टाइटली खींचते हुए ही बाहर निकालना है। बाहर निकालने के बाद आप ऐसे रोल बनाते हुए अपने फैब्रिक जो फैब्रिक है रोल वाला वो अपने पेटीकोट में आपको टक कर लेना है। उसके ऊपर से जो आपका फैब्रिक है उसे अच्छी तरीके से सिक्योर कर लेना है। सामने की तरफ आप अगर आपकी चॉइस है, अगर आप सेफ्टी पिन लगाना चाहते हो यहाँ पे तो आप सेफ्टी पिन लगा सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप लगाना चाहते हो या नहीं लगाना चाहते हो, आपको पसंद है या नहीं पसंद है। बट यहाँ पे सेफ्टी पिन लगाने से उसका जो लुक है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, साइड का शेप बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। सो मेरा सारा ट्रिक्स रेडी हो चुका है। मैंने छोटे-छोटे ट्रिक्स में सारा चीज़ आप लोगों को बताया था। ऐसे ही अगर आप लोग भी ड्रेप करना चाहते हो तो बहुत इजी तरीके से आप लोग भी ड्रेप कर सकते हो। मेरा वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा, क्योंकि मैंने बहुत ही छोटे-छोटे स्टेप में बताया हुआ है। सो मेरे लाइक के बटन को हिट कर सकते हो, पसंद आए हो तो कमेंट भी कर सकते हो।